बच्चों इस क्वेश्चन में आपके सामने कॉपर प्लस टू से एक इलेक्ट्रॉन गेन करके जो कॉपर बन रहा है उसका पोटेंशियल दिया हुआ है आपके पास, यानी आपको इसको ई वन मान लेते हैं, ई वन का वैल्यू कितना दिया हुआ है, 0.15 वोल्ट दिया हुआ है, ठीक है। और आपको क्या दिया हुआ है, तो आपको दिया हुआ है कॉपर प्लस से इलेक्ट्रॉन गेन करके जो कॉपर बनता है उसका भी वोल्टेज दिया हुआ, उसको हम ई टू बोल दे रहे हैं, इसका वैल्यू दिया है 0.5 दिया हुआ है। अब इन दोनों डाटा का यूज करके आपको पता करना है कॉपर प्लस टू से कॉपर जाने का पोटेंशियल पता करना है, यानी ये, ये रिएक्शन आपको चाहिए। अब चाहिए इस रिएक्शन को अगर वन बोल दे, इसको टू बोल दे, ठीक है, तो ध्यान देना इसको हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपके सामने एक छोटा सा एक ट्रिक है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो ध्यान देना, जब भी आपके पास मोर देन वन रिएक्शन का कंबाइन करके नया रिएक्शन कुछ मिलता है तो आप पहले देखो कि क्या प्रोसेस के थ्रू ये रिएक्शन मिलेगा। तो आप सिंपली क्या करोगे, अगर रिएक्शन वन और टू को आप एडअप करते हो तो आपको ये रिएक्शन मिल जाएगा। अब रिएक्शन वन टू को एडअप करने पे रिएक्शन मिल रहा है, प्लस इस कॉम्बिनेशन का एन कितना है, एन मतलब इलेक्ट्रॉन कितना होगा, टू होगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको रिएक्शन वन के ई एफ और रिएक्शन टू के ई एफ को ऐड करना है। बस जब ऐड कर रहे होगे तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन जितना इन्वॉल्व था उससे उसको मल्टीप्लाई करना भी करना है। यानी यहाँ पे वन और टू को आप ऐड किए हो तो आपका जो इस रिएक्शन का जो पोटेंशियल होगा वो वन और टू के पोटेंशियल का एडिशन तो आएगा आएगा, बट जब एडिशन करेंगे तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व था, जैसे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितना था इन्वॉल्व, वन, और यहाँ भी वन था, तो उसको मल्टीप्लाई करना है। तो यानी ई क्या होगा, one into E one plus one into E two divided by क्या करना है, डिवाइडेड बाई क्या करना है, डिवाइडेड बाई इस जो आपका नेट रिएक्शन है उसके एन से डिवाइड कर देना आपको। तो आप जब ऐसा करते हो तो आपका वैल्यू क्या हो जाएगा, point one five plus point five by two, यानी point six five by two. तो जो वैल्यू है वैल्यू होगा point three two five volt, यानी आपका जो आंसर होगा आंसर बी से मैच करेगा। हमारा आंसर इसका क्या होगा, बी होगा। तो ये, ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ अगले क्वेश्चन पे।